पिर एक बर आप सब का स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SKYCLOCK AEP के بारे में SKYCLOCK AEP क्या है? कैसी यूज करे? SKYCLOCK AEP में आपको अलग-लग सर्वर मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं SKYCLOCK AEP को किस तरह से यूज किया जाता है सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस करके और वाला उप्सन स्लेक्ट कर ले जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अप्लोड हो तो उसका नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको इस अप्लीकेशन को प्लेइ स्टोर से इंस्टोल करना है उसके बाद आपको इस अप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफिस नजराएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका स्टेटस अभी जो सर्वर है य लिष्ट यहाँ पर आपको नजर आएगा अभी हम इसे बैक कर देंगे और यहाँ पर आपको टैप टू कनेक्ट का उप्सन मिलेगा यहाँ पर आप क्लिक करके जो सर्वर है उससे कनेक्ट कर सकते हैं तो अभी हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर भी आपको कने हो चुका है और जो टाइम मिला है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन सा सर्वर कनेक्ट हुआ है वो भी आप देख सकते हैं अभी हम इसे बैक कर देंगे तो यहाँ पर जो server connect है उसे disconnect करने के लिए आपको यहाँ पर click कर देना है और अगर जो time है उसे आप बढ़ाना चाहते है तो यहाँ पर आपको click करना है और यहाँ पर जो add चलेगा उस add को आपको पूरा देख लेना है इस तरह से आप यहाँ पर जो time है उसे बढ़ा सकते है और इस तरह से आप इस application को use कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें और चैनल में अगर आप नही है तो चैनल को subscribe करें तो फिर मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए bye thank you